नमस्कार दोस्तों, मैं हिमाशु मिश्रा, आप सभी का क्राइम तक में स्वागत करता हूँ मैं इस वक्त मौझूद हूँ आगरा लखनव एक्स्प्रेस वेपर आगरा से 18 किलो मीटर दूर वाहिद पूर गाओं है इस जगा का नाम जहाँ पर मैं मौझूद हूँ और यहाँ पर मैं क्यूं आया हूँ, दिली तया के इस जगा पर क्यूं आया हूँ, यह मैं आपको बताता हूँ, आप यह सामने देखे यहाँ पर पूरा आप देखे काम चल रहा है दसल जिस जगब पर यह आप बड़ा एक गधा देख रहे हैं जिसे भड़ा जा रहा है फिलाल यहाँ पर सुबर सर्विस रोड हुआ कर दिए लेकिन अचानक से बुद्वार की सुबर यह पूरी की पूरी सर्विस रोड एक दम धड़ाम से 50 फिक की नीचे पहुँच गए और पता जा रहा है कि उत्वक्त रचित नाम का एक शक्त जो कि पाप के कन्नौज का रहने वाला है वो अपने तीन दोस्तों के साथ बॉम्बे गया हुआ था गाड़ी खरीदने के लिए एक SUV गाड़ी खरीदी उसने बॉम्बे से और वो लेकर के वो अपने घर वापस पहुच रहा था अब यहां ते वो कुछी दूरी पर उसका जब घर था तो जब वो यहां पर पहुचा उत्वक्त तुबह के 4 और 5 बज रहते ठीक सामने की जगह जहां पर आप मिट्टी का धेर देख रहे हैं जैसे ही वो वहां पहुचा तो वहां पर अचानक उसे सामने गड़ा दिखाए दिया और एकदम तेजी से जब वो उसने गाड़ी पर ब्रेक लगाए तो यहां तक पहुच गया था गड़े के पाथ वो पहुच गया था और जब गाड़ी पहुची तो अचानक से जिस जगा पर गाड़ी पहुची वो पूरी की पूरी गाड़ी सभी के साथ नीचे 40-50 फिट नीचे गहरे गड़े में पहुच गे लेकिन गनीमत ये रही रचित की कित्मत इतनी अच्छी थी कि इतने नीचे पहुच जाने के बावदूर भी रचित और उसके दोस्तों को चोट नहीं लगी उन सब की जान बच गई कोई चोट भी नहीं लगी लेकिन जिस तरीके से हाशा हुआ ये बहुत सारे सवाल खड़े कर रहा है थातकर एकस्प्रेश वे और उसके साथ के जोक्रिक्शन हुए है उत्तों लेकर के एक्स्प्रेस बे भी जहां पर यहां पर यहां पर यहां पर आपको नाली दिख रही है दरसल यह आगे देखें किस तरीके से मलबे में तपीज हो गई है पूरी की पूरी तरीके से यह पूरा आप देखें सुबस सक कुछ दूट गया बताईये जा रहा है कि उपर से जो पानी आ रहा है बरसाज जो हुआ उसका पानी नीचे पहुंचा और यहां पर नीचे की मिट्टी थी वो खिसक गई और उसकी वज़ा से यह पूरा गध्धा पूरा गढ़्रा हो गया और सड़क घस गई एक गारी उसके अंदर चली गई लिकिन सवाज यह ह कि चाइस तरीके के हाःध्से दूबारा नहीं होंगे क्या इस गड़े को भरने से आगे के हाथस्तों को रोका जा सकता है क्या सरकार इस हाथसे से सबक लेगी और आज पास इस तरीके के इस highway पे जो भी इस तरीके के उसे गरबडियां नजर आएंगी उसे ठीक करेगी एक वक्षा जब इस एक्ष्प्रेस वेक आउद घाटन किया गया था तो पिछली सरकार में भी इस पे fighter planes उरवाए थे, यहाँ पर इसे land करवाए था, फिर से ही वही चीज दोहराई गई, अब तो हम यही कहेंगे कि उनलों की किस्मत अच्छी थी कि वो लोग सकुशल यहाँ से वापस लॉड़ गए, क्योंकि जित तरीके के हालात नदर आ रहा ह उससे देखकर तो यही लग रहा है कि इस Expressway में अभी कई सारी खामिया हैं जिने जल से जल दूर करिये जारे की जरूरत है कैमरामेन किरपाज सिंग के साथ, हिमाशु मिश्रा, लखनव आगरा Expressway